नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 25 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, अभी ये जॉब में है और ये आगे ज़िंदगी के बारे में जानना चाहते हैं। पारिवारिक समस्याएं, स्ट्रगल तो लाइफ में बनी हुई हैं, लेकिन नौकरी ठीक है, नौकरी से कमाई भी अच्छी हो रही है। तो आगे ज़िंदगी के बारे में, आगे भविष्य कैसा रहेगा, कब किस आयु में क्या तरक्की मिलेगी, अपना खुद का घर बना पाएंगे कि नहीं, हथेली पर बहुत कम रेखाएं दिखती हैं, तो इसका क्या वाजिब में अर्थ होगा, इस विषय पर इनको जानना है। तो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, स्पष्टता के साथ दिख रहा है कि आपके हाथ पर रेखाएं बड़ी कम हैं, लेकिन यहाँ पर बात समझने की होती है। रेखाएं कम का ये बिल्कुल अर्थ नहीं होता कि आपका हाथ बहुत खराब है। रेखाओं, रेखाएं अगर कम हो तो इसका ये भी अर्थ हो सकता है कि आपका हाथ बहुत बढ़िया है, चीज़ों को पढ़ने आना चाहिए। तो आज की वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, इंफॉर्मेटिव है और बहुत बड़ा चीज़ आपको जानने का मौका मिलेगा। क्या मौका मिलेगा वो थोड़ा समझो। इनके हाथ पर ना एक सर्टन आयु तक भाग्य रेखा नहीं है। अभी इनकी महज 25 वर्ष की आयु है और इनकी हथेली पर लगभग 36 वर्ष तक कोई भी भाग्य रेखा का साथ नहीं है। तो क्या इनकी ज़िंदगी बड़ी दयनीय हो जाएगी? क्या ये व्यक्ति अपने लाइफ में कुछ भी नहीं कर पाएंगे? क्या ये व्यक्ति अपनी ज़िंदगी में केवल और केवल मेहनत ही करते रह जाएंगे? ऐसा कुछ होगा? ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि आज के वीडियो से मैं बात करूंगा कि अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर भाग्य रेखा नहीं है, अगर उसके जीवन रेखा की ऐसी बनावट है या ऐसी रेखाएं अवस्थित हैं, तो ये भाग्य रेखा से ताकतवर रेखा मानी जाती है। क्योंकि आपके हाथ पर तो भाग्य रेखा है नहीं, तो उसका ताकत का तो जस्टिफिकेशन किया नहीं जा सकता। तो ये भाग्य रेखा के ही तरह फल देगा और भाग्य रेखा से के समतुल्य फल देगा, उससे ज्यादा या कम की बात अपन नहीं करेंगे, अपन करेंगे उसके जैसा ही फल देगा। तो कहीं ना कहीं भाग्य रेखा की कमी आपको बिल्कुल बिल्कुल महसूस नहीं होगी। चलिए जी भी हम देखते हैं। और जिस भी व्यक्ति के हाथ पर भाग्य रेखा नहीं है उनको हताश और निराश होने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अगर उनके हाथ पर भी ऐसा चिन्ह हुआ तो वो बेशक तरक्की करेंगे। मैंने कितने गवर्नमेंट जॉब होल्डर का हाथ देखा है, गवर्नमेंट जॉब में कार्य कर रहे व्यक्ति का हाथ देखा है, उनके हाथ पर एकदम भाग्य रेखा नहीं दिखती, लेकिन फिर भी उनकी सरकारी नौकरी हुई होती है, वो तरक्की कर रहे होते हैं, वो आगे बढ़ रहे होते हैं। वैसे ही मैंने बहुत ऐसे ऐसे लोगों का हाथ देखा जिनके हाथ पर भाग्य रेखा नहीं भी होना, तो केवल ये रेखा हो तो आप जिंदगी पर आगे बढ़ सकते हो, आपके जिंदगी पर भी धन आ सकता है। तो आइए देखते हैं और समझते हैं।
सबसे पहले देखिए जीवन रेखा, ये कंप्लीट होती है लाइफ लाइन, किसी के भी हाथ पर ये होती है लाइफ लाइन। अगर इस लाइफ लाइन पर आपको इस प्रकार की अवस्था, ये एक प्रगति की रेखा, ये एक progressline दो, ये एक तीन progressline, अगर इस प्रकार से आकृति दिख जाए, कोई रेखा आगे की तरफ बढ़ते हुए नजर आ जाए, तो आपके हाथ पर भाग्य रेखा नहीं भी होना तो आप जिंदगी पर तरक्की करेंगे। हाँ, तरक्की कम ज़्यादा हो सकती है, ऐसा हो सकता है कि आप बहुत बड़ी तरक्की को प्राप्त ना कर पाएँ, लेकिन हाँ, एक अच्छी ज़िंदगी जीने के लिए, एक सामान्य ज़िंदगी जीने के लिए, एक मध्यम वर्गीय परिवार को चलाने के लिए या फिर एक मध्यम वर्गीय ज़िंदगी जीने के लिए progressline इनफ है। आपको गवर्नमेंट जॉब में आप पीओ तक बन सकते हैं, ऑफिसर तक बन सकते हैं, आप, आप पुलिस विभाग में जा सकते हैं, आप क्लर्क लेवल के नौकरी के लिए एलिजिबल हो सकते हैं सरकारी क्षेत्र से। तो ये बेसिकली तरक्की को बताती है। भाग्य रेखा का इंपॉर्टेंट बेशक है, नो डाउट है। भाग्य रेखा अगर होगी, progressline होगा तो फिर तो तरक्की तय है, लेकिन अगर नहीं होता है तो कैसे होगा? तो फिर ऐसे होगा, ये वाली प्रगति की रेखा अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर भाग्य रेखा नहीं भी है तो वो उनको कमी खलने नहीं देगा, उनको जो तरक्की चाहिए वो उनको मिलता रहेगा। तो ये पहली पॉजिटिविटी। दूसरी मंगल रेखा बड़ी स्पष्ट थी, ये मंगल रेखा भी देख लो, बहुत शानदार। तीसरी, एक समय के बाद तो भाग्य रेखा है और कुछ स्क्वायर के साथ है जो कि अद्वितीय मानी जाएगी। यहाँ पर कुछ ट्रायंगल्स के साथ भी बन रही है, यहाँ पर से भी एक भाग्य रेखा बन रही है। मतलब एक आयु के बाद लगभग 36 के बाद आपकी भाग्य रेखा बेशक आपके हाथ पर है, जो कि बड़ी पॉजिटिविटी मानी जाएगी। और इनकी सूर्य रेखा इस प्रकार से बनी हुई है, तो सूर्य रेखा बहुत तगड़ी तो अभी नहीं है, अभी तो आपको स्ट्रगल करना ही पड़ेगा, लेकिन हाँ धीरे धीरे करके यहाँ पर से एक रेखा बन रही है जो कि बड़ी अच्छी मानी जाती है। तो ये पॉजिटिविटी थी। और पॉजिटिविटी अगर मैं दिखाऊं तो ये शुक्र बढ़िया है, दोनों मंगल बहुत बढ़िया है, चंद्रमा अच्छा है, सन मरकरी ठीक ठाक है, बृहस्पति भी ठीक ठाक है, मध्यम स्तरीय, बहुत खराब भी नहीं, बहुत अच्छा भी नहीं। मतलब इनका हाथ जो है ना मेहनत वाला हाथ है, जितना प्रयास करेंगे उस प्रकार से तरक्की मिलेगी। जो जो एज में इंडिकेट करूंगा, जो कि progressline बहुत ज़्यादा है, जो जो एज में इंडिकेट करूंगा इसमें आपको ज़्यादा ग्रोथ मिलेगा। एक सामान्य व्यक्ति, एक सामान्य हथेली वाले व्यक्ति से आपको ज़्यादा ग्रोथ मिलेगा, जिस व्यक्ति के हाथ पर progressline भी नहीं है और भाग्य रेखा भी नहीं है उस व्यक्ति के कंपैरिजन में। और आपकी इच्छाओं की पूर्ति होगी, लेकिन हाँ मेहनत तो आपको करना पड़ेगा। क्रमप्रद हथेली है, मतलब आपको भाग्य से बहुत कुछ नहीं मिलेगा, प्रगति होगी, आप जितना डिजर्व करते हो उस प्रकार की कामयाबी आपको मिल सकती है। लेकिन किसी व्यक्ति को वो जितना डिजर्व करते हैं उससे कहीं गुना ज़्यादा उनको मिल जाता है, वो वाली बात नहीं होगी। मैं आपसे ऑनेस्ट ही रहना पसंद करूंगा। ये तो थी पॉजिटिविटी। अब मैं नेगेटिव चीज़ पर अगर बात कर लूँ तो नेगेटिविटी भाग्य रेखा शुरुआती दौर से तो थी नहीं। जब भाग्य रेखा है नहीं तो एक बहुत बड़ी समस्या हो जाती है कि स्ट्रगल काफ़ी रहता है। सूर्य रेखा भी मेरे मन लायक नहीं है, बहुत सेटिस्फैक्ट्री नहीं है। अब सूर्य रेखा बहुत सेटिस्फैक्ट्री नहीं है तो उच्चतम पद तो नहीं मिलेगा, सामान्य पद आपको मिलेगा, एकदम बहुत सामान्य, मतलब एक क्लर्क लेवल की नौकरी, धीरे धीरे करके आगे बढ़ेंगे। और इसके लिए आप उपाय कर सकते हैं, रोजाना सूर्य को आप जल दें, जिससे ये रेखा और स्पष्ट होगी और आगे बढ़ेगी। दूसरा जुपिटर ठीक है, बहुत ख़राब भी नहीं, लेकिन फिर भी ये बहुत अच्छा नहीं माना जाएगा। तो इस, इस केस में पारिवारिक समस्याएं, पारिवारिक मतभेद, पारिवारिक द्वंद्व, दुविधाएं ये बनी रहती है। स्टेबिलिटी थोड़ी कम आती है, शादी थोड़ी लेट से होती है।
और जब भाग्य रेखा बुद्ध रेखा नहीं है तो पैसे जमा करने में दिक्कत, या फिर जातक को जोड़ जोड़ के चलना पड़ता है, एकदम से ये खुले हाथ से खर्च नहीं कर सकते, मतलब थोड़ा धीरे धीरे पैसा आता है। ये थी नेगेटिविटी। थोड़ी थोड़ी राहु रेखा है जो कि बहुत सामान्य, बहुत ज़्यादा तगड़ी राहु रेखा नहीं है। अब एक हर एक नेगेटिविटी आपके ही हाथ पर हो ये जरूरी थोड़ी है, तो बहुत ज़्यादा भी राहु रेखा नहीं है, बहुत परेशान करने भी वाली भी राहु रेखा नहीं है। ये थी इनकी नेगेटिविटी। अब थोड़ा प्रश्न को सुन लेते हैं कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, ग्रोथ को लेकर इनको जानना था। देखो एक बात तो अपने जहन में आप बैठा लो, हालांकि इस बात को आप सभी बैठा लीजिए कि आपको मेहनत तो करना पड़ता है। हाँ, अगर कुछ पॉजिटिव इंडिकेशंस आपके हाथ पर रहता है तो उस मेहनत का कहीं गुना ज़्यादा आपको फल मिलने लगता है। जैसे आपने प्रयास किया दस हज़ार कमाने के लिए, आपको दस लाख भी आ सकता है। दस लाख कमाने के लिए प्रयास किया तो दस करोड़ भी आ सकता है, वो कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन प्रयास और मेहनत सभी को करना पड़ता है। तो अभी मैं जीवन रेखा से और चीज़ों को क्लियर कर देता हूँ। इंडिपेंडेंट तो आप हो चुके हैं बचपन से ही, हाईली इंडिपेंडेंट है। कुछ ट्रायंगल्स है जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है और साथ ही साथ डिग्री के योग को बढ़ा रही है। और यहाँ पर से कुछ प्रगति की रेखा थी, मतलब मान के चल लो पंद्रह सोलह वर्ष की आयु से ही सोचने समझने लगते हो और लगभग बीस इक्कीस, बीस एक इक्कीस साल से आपका काम शुरू हो जाता है। एक लगभग आपके बाईस में दिक्कत था, तेईस में मूल रूप से काम शुरू हो जाना चाहिए, फिर एक पच्चीस में तरक्की, फिर एक लगभग आपके सत्ताईस में जीवन रेखा ठीक, हल्की हल्की प्रगति बनी हुई है। मतलब धीरे धीरे लाइफ में हाइक मिलता रहेगा। एक बड़ा हाइक आपको मिलेगा, ये आपके बत्तीस के आसपास है। उससे भी बड़ा एक हाइक मिलेगा, ये आपके छत्तीस के आसपास है, गजब का हाइक मिलेगा। छत्तीस के बाद फिर जीवन में बहुत परिवर्तन, हल्की हल्की प्रगति की रेखा आपकी बनी हुई है, बहुत बड़ी प्रगति के साथ ये आपकी लगभग अट्ठावन इयर्स के आसपास ये वाली progressline है। इसके पहले आपकी ज़िंदगी धीरे धीरे आगे ही बढ़ेगी, ज़्यादा तेज तेज रफ्तार से आगे बढ़ेगी, क्योंकि आपकी यहाँ पर छत्तीस के बाद ज़बरदस्त भाग्य रेखा है। उसके बाद देखा जाए तो एक सिक्सटी में आपकी progressline है जो कि बहुत सिक्सटी टू के आसपास बहुत बढ़िया है। कुछ दो मुखी जीवन रेखा यात्राओं का परिचय करा रही है, ज़िंदगी पर यात्राएं होती हैं। आगे भी जीवन रेखा बेहतर है, मतलब आपकी जीवन रेखा अस्सी के बाद भी मुझे दिख रही है, तो कहीं कोई समस्या वाली बात नहीं है। और खुशी की बात यह है कि इस जीवन रेखा पर कोई भी राहु रेखा नहीं है। राहु रेखा को हम ऑब्स्टेकल की रेखा मानते हैं जो कि आपके हथेली पर नहीं है। ये एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। और कहीं ना कहीं राहु रेखा होती भी ना तो ये मंगल रेखा से बच नहीं पाती। ये मंगल रेखा बहुत अद्वितीय है, तो कहीं ना कहीं ये मंगल रेखा आपको बचाव कराती है, समस्याओं से बचाता है और साथ ही साथ ज़िंदगी पर आगे बढ़ाने में मदद करता है। चलो जी, ये तो होगी पॉजिटिव बात और नेगेटिव बात और इनके प्रश्न। अभी इनके हथेली का हम चैनल अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। स्क्वायरिस पाम में मध्यम एज का सफलता को पाते हैं और प्लैनेट्स ठीक है, बहुत अच्छे भी नहीं बहुत खराब भी नहीं, मध्यम स्तरीय हैं। थोड़ा हार्डपन है ग्रहों में, तो मेहनत और शारीरिक श्रम आपको करना ही पड़ेगा। एक ज़बरदस्त आपका थंब है, थोड़ा अंदर से कभी कभार घबराहट होता है। बाकी यवा आकृति जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। बाकी जो भी नेगेटिविटी, इसका मैं उपाय आपको जरूर से दूंगा। डिज़ायर्स के बड़े अच्छे लाइन से व्यक्ति काफ़ी महत्वाकांक्षी है और ज़बरदस्त थंब तो मैं नहीं मानूंगा, लचीला थंब है। ऐसे व्यक्ति समय के साथ परिवर्तन परिवर्तित हो जाते हैं, कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी ही है। लचीले स्वभाव के व्यक्ति हैं, एकदम स्ट्रिक्ट नहीं है।
और ये देखो समझदारी का लूप काफ़ी अच्छी, व्यक्ति बहुत समझदार है, फिंगर के बीच में गैप है, तो ये कहीं ना कहीं खर्चीले प्रवृत्ति या फिर इतना ही कमाई होता जितना आपका खर्च होगा। दिल के अच्छे हैं आप, दिल में कोई किंतु परंतु नहीं है, लेकिन थोड़े इंट्रोवर्ट भी हैं, सबसे गुल्ला मिलना आपको पसंद नहीं है। बुध फिंगर थोड़ा छोटा, डिसीजन मेकिंग में थोड़ी प्रॉब्लम। ये चक्र है, बुध का फल अच्छा मिलेगा आपको। सूर्य पर भी चक्र है, बहुत बढ़िया। उसके बाद तो मुझे कहीं और चक्र बृहस्पति पर दिख रहा है, बृहस्पति का भी जो नेगेटिव इंपैक्ट है उसको ये दूर रखेगा। ये टेंड करिए, अच्छी धार्मिक आस्था है। सैटर्न पर भी चक्र है, बहुत बहुत ज़बरदस्त, मतलब आपके चारों फिंगर पर अगर चक्र हो तो प्लैनेट्स को पावर अच्छा मिल पाता है, वो अपने फल को दे पाते हैं जिस भी कंडीशन में वो है। मान लिया जाए मेरा औकात दस हज़ार रुपये देने का ही है, तो मैं दस हज़ार ही आपको दे पाऊँ, मतलब मैं अगर दस हज़ार कमा रहा हूँ तो अगर मैं आपके लिए हंड्रेड परसेंट कर पा रहा हूँ तो समझिए मुझे उस दस हज़ार का यूटिलाइजमेंट सही तरीके से हो रहा है, कोई बीच में लफड़े नहीं लग रहे। तो अगर चक्र आ जाए ना तो प्लेनेट में जितना पावर है वो उस हिसाब से फल दे पाता है, तो एक अच्छी बात है। सैटर्न फिंगर लंबी है तो ये कहीं ना कहीं मेहनत को इंडिकेट करता है। सूर्य फिंगर आपके हिम्मत को बताता है। बुध फिंगर ठीक है, फिंगर अच्छे हैं आपके, समझदार हैं, स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छा है आप में। इसके बाद देखा जाए बृहस्पति बहुत उभार लिए हुए कंडीशन में नहीं है और बहुत ज़्यादा दबाव लिए हुए कंडीशन में नहीं है, लेकिन मूल रूप से ये दबाव ही दिख रहा है। हालांकि ये कुछ लाइन से परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहते हैं। स्क्वायर तो बन ही गया है ये, तो ये बत्तीस के बाद ज़िंदगी अच्छा बताता है। बाकी बृहस्पति का उपाय जरूर करना चाहिए, एक समय के बाद ठीक ठाक है मिला जुला के, फिर भी उपाय करना चाहिए। माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग के तेज़ व्यक्ति हैं आप, माइंड में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, आप स्ट्रांग मानसिकता के हैं। कुछ ट्रायंगल्स है जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है। हृदय रेखा भी काफ़ी अच्छी दिख रही है मुझे। विष्णु योग ये थोड़े से इमोशनल है आप सामान्य रूप से, बाकी विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करते हैं, थोड़ा सा इरिटेशन कभी कभार होता है। बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है, यहाँ से दबाव है, काफ़ी मेहनती है। हाँ, एक प्रश्न थे आपके सरकारी क्षेत्र से धन लाभ हेतु, तो बेशक आप प्रयास कर सकते हैं। एक ज़बरदस्त भाग्य रेखा आपके बृहस्पति पर जा रही है, ये भी एक भाग्य रेखा देखो, थोड़ी डिस्टर्ब शुक्र वलय भी है, मूड स्विंग की प्रॉब्लम्स होती है। बाकी लाइन ऑफ एजुकेशन बढ़िया है, समझदार प्रवृत्ति के हैं। एक समय के बाद तो भाग्य रेखा बेहतर ही है आपकी। सूर्य रेखा बहुत सेटिस्फैक्टरी तो नहीं है, हल्की हल्की सी बन रही है, इसके लिए आप उपाय करें, रोजाना सूर्य को जल दे, बाकी एडिशनल उपाय मैं दे दूंगा। ये एक ट्रायंगल है जो बढ़िया चालीस के बाद माना जाएगा। यहाँ पर से भी एक ट्रायंगल है, ये वाली एक बड़ी सी ट्रायंगल है। छत्तीस के बाद वैसे भाग्योदय होनी है आपकी। एक स्क्वायर जैसी आकृति भी दिख रही है। छत्तीस एक साल के बाद आपकी ज़िंदगी में परिवर्तन आना है, प्रॉपर्टी वगैरह का भी सुख आपको मिलना है। थोड़ा विलंब हो सकता है, चालीस तक हो सकता है, मान के चल लो। ये एक सूर्य रेखा बड़ी अच्छी है, सन मरकरी ठीक ठाक है, अच्छे समझदार प्रवृत्ति के हैं। थोड़ा ग्रोथ लेट से होता है बट ग्रोथ होता जरूर है। बुध पे खड़ी रेखा है, इंडिकेट करिए, जातक तेज है। दोनों मंगल बढ़िया है, बेहतर कंडीशन में। तो मंगल तो कहीं ना कहीं आपकी मेहनती नेचर को बताता ही है। और मूल रूप से मंगल जिस व्यक्ति का खराब है ना, उनको स्वास्थ्य की प्रॉब्लम जल्दी हो जाती है, परेशान जल्दी हो जाते हैं। अगर जिस व्यक्ति का मंगल अच्छा है तो वो कोई भी काम करते हैं ना, उसको बड़ी एनर्जी के साथ करते हैं। तो ठीक ठाक मंगल है आपका, एनर्जेटिक है, लॉजिकल है, पराक्रमी है। चंद्रमा अच्छा है, पैसे की फ्लो बनी रहेगी। थोड़ी सी हार्डपन है चंद्रमा में, घर से दूर का उन्नति बता रही है, थोड़ा उभार भी है और पैसे जिंदगी पर आते रहेंगे जब भी आवश्यकता पड़ेगी। फिर देखो बुध रेखा बहुत सेटिस्फैक्ट्री नहीं है तो पैसा जमा करने में दिक्कत। बाकी छत्तीस तक भाग्य रेखा का साथ नहीं है, पैसे जमा करने में दिक्कत होगा, कमाई कम होती है इस केस में। छत्तीस के बाद तो बेहतर है, जैसा मैंने बताया आपको। उसके बाद काफ़ी स्ट्रगल करके आप आगे बढ़े हैं लाइफ में। जीवन रेखा भी बेहतर है, दीर्घायु सेंस में ही बातों को मैं करना चाहूँगा एवं बताना चाहूँगा। इसके बाद मंगल रेखा भी शानदार है। थोड़ा स्ट्रेस लेते हैं आप, स्ट्रेस की रेखा या फिर स्ट्रेस आ जाता है किसी कारणवश, लेकिन मंगल प्रबल है, स्ट्रेस आता है तो उसका मेडिसिन भी आ जाता है, मतलब आपकी इतनी कैपेबिलिटी है कि आप स्ट्रेस को झेल पाए। ये आपकी लग्जरी के लाइन से मध्यम स्तरीय मिलेगा। बाकी आपके हिसाब से लग्जरियस लाइफ रहेगी, आप जिस घर में आपका जन्म होता है उस हिसाब से आप अच्छे ज़िंदगी बिताएंगे। थोड़ा स्ट्रेस है, पारिवारिक स्ट्रेस, थोड़ा सा स्ट्रेस तो ये बता ही रहा है मुझे, मानसिक तनाव, विवाह विलंब से होना, इसके लिए भी आपको रेमेडी करना पड़ेगा, वो तो मैं आपको ज़रूर से बता दूंगा। शुक्र बढ़िया है, ये सब लाइंस बड़े अच्छे, मनी मैनेजमेंट में प्रबल है, पैसा आता है और कहीं ना कहीं आप अपनी ज़िंदगी को अच्छे तरीके से बिताएंगे, क्योंकि शुक्र आपका प्रबल है, इसमें कोई संदेह नहीं है। शादी के बाद भाग्योदय होगी, मंगल भी ठीक है, एनर्जेटिक है आप और कहीं ना कहीं ज़िंदगी पर आगे बढ़ने के लिए समर्पित है और आगे जरूर बढ़ेंगे। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। और आप व्यक्तिगत रूप से मेरे से हस्तरेखा दिखाना चाहते हैं और सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।